कोई भी जिग्यासू अपनी अध्यात्मिक यात्रा शुरू करता है उसका जो basic fundamental foundation है जो पत्री जी first class में ही सबको बताते हैं वो है हम शरीर नहीं हम आत्मा है याने की हर दिन रात को जैसे हम सोते और सुबा उठते हैं हम अपने मेले कपड़ों को बदलते रहते हैं वैसे ही आत्मा भी अलग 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 शरीर धारन करती है आप सब के लिए लाया है ग्यारा दिनों के लिए पत्री जी द्वारा दिये गए ग्यारा कॉंसेप्ट्स हर एक spiritual quest एक इंसान की spiritual quest हर एक समयकाल परिस्तिती के अनुकूल जो भी महान युक पुरुष इस भूमंडल पर जनम लिये हैं उन सबकी यात्रा यही एक प्रश्न से शुरू हुई कि मैं कौन हूँ Who am I और अपने अनेक अलग अलग प्रकार की साधनाओं की माध्यम से यह जो ब्रह्날 ज्जान है जो एक ही सत्य है जो परम सत्य है जो उनको समझ में आया, वो ही लेके गया उनको अपनी आध्यात्मिक प्रगती में अंतिम पढ़ाव तर. पत्री जी ने इसी बात को एक कॉंसेट की माध्यम से हम सब की समक्ष प्रस्तुत किया है, जिसे उन्होंने मेरे साथ, मेरे पिता जी के शरीर छोड़ने के समय शेयर किया था, और वो है आलफा टू ओमेगा कॉंशिसनेस, तो आलफा सेट क्या है, वो ही है स्पिरिच्वालिटी का बेस, याने कि कोई भी आध्यात्मिक इनसान या कोई भी जिग्यासू अपनी आध्यात्मिक यात्रा शुरू करता है, उसका जो बेसिक फॉर्डमेंटल फांडेशन है, जो पत्री जी फर्स क्लास में ही सब को बताते हैं, वो है हम शरीर नहीं हम आत्मा है, याने कि हर दिन रात को जैसे हम सोते और सुबा उठते हैं, हम अपने मेले कपडों को बदलते रहते हैं, वैसे ही आत्मा भी अलग-अलग जन्मों में ये अलग-अलग अलग अलग शरीर धारन करती है, इसका सत्य अगर हम अपनी जीवन में अनुभव करना चाते हैं, तो हम देखते हैं कि जहां पर भी आज की डेट पर दुन्या में हम दुख देखते हैं, अपने ही जीवन में हम सीमाओ के अपने ही जीवन में हम सीमाओ के, अंदर रहते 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 हम समझने लगते हैं कि हम शरीर हैं, यानि कि जब तक हम जीवित हैं, जो हमने हाजिल किया है, सिरफ वो ही है रियालिटी, जो अद्रिश्य सत्य ये है दोस्तों कि हम शरीर नहीं हम आत्मा है, अनेक अनेक जनम लेकर ये आत्मा आज इस than पर आई है, तो आत्मा क्या है? आत्मा एक triune units का combination है, 13 units का combination है, energy, consciousness और wisdom units. ये पिर्मिट पिरिट्वल सोसाइटी जी मूवमेंट के emblemb में भी बनाया गया है, energy, consciousness and wisdom. तो क्या है ये energy, consciousness and wisdom? चेतना से उत्पन हुई एक सोच को जब हम फिजिकल रियालिटी में अगर अनुभव करना चाहते हैं वो है उज्जा तो ये जो विस्तार सा जो हमारा भ्रहमांड में जो जागुरुप चेतना है जो जानता है कि आहम भ्रहमास मी तत्व मसी जब ये जागुरुप चेतना एक सोच के माध्यम से अपने आप को अनुभव करने के लिए जब उत्पन हो उसके अंदर जब एक डिजायर जागुरुथ होता है उससी जो निकल के आता है वो एक उर्जा का यूनिट और उस प्रहमांडिय चेतना है जब वो स्वयम को अनुभव करने के लिए एक जीव आत्मा के तरीके में भूमंडल पर प्रवेश करती है तो वो दो यूनिट्स यानि कि उर्जा और चेतना की यूनिट्स बनके भूमंडल पर आती है तो आत्मा का जो तीसरा कोण है यानि कि वैसे डिवेलब करते हैं एक आत्मा अनेक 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 जनम अब अनेक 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 जीवन परिस्तितियों को अनुभवों को लेते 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 एक समय आता है जब यह पूरा कम्प्लीट आत्मा बन जाता है एक जीवात्मा है तो पूर्ण जैसे ही बीज में एक पेड़ ब जो डीनली अपनी आध्यात्मिक्ता में पहला पड़ाव लेना चाहता है, वो हो यह जानने की शुरुदे करता था उनके सामने उनको सारा उनके सामने उनको अपने सारा परिवार दिखने लगा उश्री कृष्ण भगवान से पूछे है श्री कृष्ण मैं कैसे करूं वो मेरे मामा मेरे भाई मेरे भैन मेरे दादा इन सभी के साथ मैंने अपना जीवन मैं अपने बच्पन से ही पला भरा हूँ मैं कैसी इनके प्रती युद्ध करूं तो श्री कृष्ण भगवान ने कहा करम करने का ही अधिकार तुमारे पास है पल की चिंता करने की नहीं युद्ध करना अब तुमारी एक धरम है अपना ड्यूटी करो एक योगी बनो अर्जुन करके श्री कृष्ण भगवान ने भगवत गीता में अर्जुन को कहा यही है आध्यात्मिक्ता का पहले पढ़ाब जब हम यह जाना शुरू करते हैं कि हम शरीर नहीं आत्मा है सही माइने में हमारा धरम क्या है हमें क्या बोलना चाहिए क्या नहीं बोलना चाहिए क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए क्या देखना चाहिए क्या नहीं देखना चाहिए क्या सुनना चाहिए क्या नही पर हम चलना शुरू करते हैं तो इसलिए गौतम बुद्ध ने भी कहा था मध्यम मार्ग संसार को छोड़ की निर्वान की प्राप्ति नहीं होती और इसलिए PSSM में भी पत्री जी ने खुद यही करके दिखाया कि संसार में ही हम अपनी निर्वान की प्राप्ति कर सकते हैं धीरे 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 जैसे हम जानना शुरू करते हैं कि हम शरीर नहीं आत्मा है अंतिम पढ़ाव हमारी आध्यात्मिक्ता में वही है ओमेगा कॉंशिसनेस और वो है अहम भ्रहमास्मी त तत्वमसी मैं ही तुम हो I am that and you are also that हम भ्रहमास्मी तत्वमसी हम सब एक हैं जब पत्री जी ने ये कॉंसर्प बताया था मेरे पिता जी ने उसी समय अपना शरीर छोड़ा था और पत्री जी ने कहा मेरे जीवन में दुख के लिए कुछ भी कारण नहीं है मैं किसी की जाने के लिए दुख नहीं बनाता हर एक दिन एक उत्सव है क्योंकि मैं जानता हूँ मैं सितारे भी हूँ मैं सूर्य मंडल भी हूँ मैं सागर भी हूँ मैं शास्त्री जी भी हूँ मैं पत्री भी हूँ मैं एक अलेख्या भी हूँ अंतिम पढ़ाव आध्यात्मिक्ता में जो ह अपने ध्यान की साधना की माध्यम से प्राप्त किया है। ये जान लिया कि आहम भ्रमास्मी तत्वमसी। और पत्री जी ने ये ज्यान, ये अद्बुत ज्यान हमें इतने सरल तरीके से बताया कि हम अपने बौतिक रियालिटी में भी इसको अनुभव कर सकते हैं। और वो कै कैसे है ध्यान, स्वाध्याय और सर्जन सांगत्या। तो पत्री जी के जन मोचसव पर उनको बहुत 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 धन्यवाद कि नोने ये एक अद्बुत भ्रमग्यान इतने आसानी से अपनी निजी जीवन में हम कैसे अपना सकते हैं और इस्तिती को अनुभव कर सकते है थांक यू पत्री जी नमस्ते